नमस्क्राइब स्वागत है आपको और मैं हूँ आपके साथ लगता बड़ी खबर आपको बता रहे हैं यहाँ खालिस्तान फंडिंग खत्म होने के बाद आपकिसान आंदोलन को ब्रेक लग चुका है क्योंकि साफ़ता पर आपको बताते चले आतंकी फंडिंग पर सरकार की नकेल कर सकते के बाद अपकिसान आंदोलन में पैसर की लगतार कमी देखने को मिल रहे हैं जिसके चलते अब किसान जो हैं लगतार यहां से उटकर भागते बागती दिखाई पर रहे क्योंकि अब major में किसानों को लाया गया था उनको देने के लिए यहाँ पर बड़े नेताओं को बड़े किसानों को उनके पास पैसे नहीं है क्योंकि अब साफ़तार पर जो खालिस्तानी फंडिंग पर जो अब ब्रेक लग चुका है इससे साफ़तार पर यह साबीत हो गया कि अब किसान चान आंदोलन में भी बड़ा बनेक लग चुका है कि जिस तरीके से लगतार टूल कीट को लेकर जो एक के बाद एक एहम खुलासे हो रहे हैं इसको लेकर साफतार पर मोधी सरकार ने भी ये साफतार पर चिता दिया है कि अपनी देश की सुराक्षा के खिलाब अगर हमको बा तरीके से खत्म हो चुका है जिसके बाझ गी आप इस तरीके зов दिखाई पड़े कि चाहें बात करें हम गाजिपूर बॉर्डर की जाहें हम बात करें सिंगु बॉर्डर की लगतार अब जगा जगा से किसान अपने घर को वापस लोडते वे दिखाई पड़ तो वाक भी घ खबर यह कि जिस तरीके से लगातार अब तक किसान आंदुरन की आरफ बाद जिस तरीके से एक के बाद एक जो हिंसा भारत में की गई वह वाकई बेहत शर्मनाग थी लेकिन अब जब सारी कडियां खुनकर सामने आ चुकी हैं जब तमाम तरह के सबूत टूलकिट में लिके जो तमाम बाते थी उनका जिक्र अब सब के सामने आ चुका है इसको लेकर अब साफतोर पर जो किसानों का आंदुरन की आतंकियों ने फंडिंग किया था टूलकिट से इसका खुलासा साफतोर पर हो चुका है वहीं आपको बताते चले कि साहिए तो किसान मोचा के एक देत किसान ने भी ये खुछ कबूल किया है कि फंडिंग के चलेते ही अब आंदुरन में बड़ी संख्या में किसान अपनी घर को वापस लौट रहे हैं और फंडिंग के चलते ही लगतार किसान जुट रहे थे क्योंकि उनको हर दिन के हिसाब से पेमेंट दिया जा रहा था उन लाजमी है कि किसानों के दाल अब नहीं गल रही और इसलिए अब वो वापस लौट रहे हैं और साथी साथ बताते चलें उसकिसान नेता ने ये भी एक्सेप्ट किया है कि आतंकी साजिश वाली फंडिंग से ही दिन रात लंगर चल रहे थे और अब दीरे दीरे जो लंगर थे वो अब खुद को चुपाने की कोशिश कर रहे हैं जिसके वज़ा से आप किसानों को इसमें कोई पैसा नहीं मिल रहा साथी बताते चले कि अब आंदोरन के लिए साइप्ट किसान मूचा के पास फंड नहीं बचा क्योंकि आएसाई और खालिस्तानी आतंकियों से आ र नहीं मोध हलीवाल और पन्नु का इस्तमाल किया था और जिस तरीके से एम खुलासे एक बार एक हुए है और टूल किट से भी एक खुलासा हुआ कि धालिवाल ने निकिता जाकब के जरिये दिशारवी और शान्तनु को अपने पाले में किया और पुलिस शान्तनु के बै जो कुछ तताकतित लोग जो देश को तोड़ने का काम वो कर रहे थे अब लगतार उनके कनेक्शन जो है वो एक दूसरे से तूट चुके हैं क्योंकि अब सरकार जिस तरीके से इस पर नकेल कसने की कोशिश कर रही है जैसे दिल्ले पुलिस लगतार एक एक कड़ी को च्छान बीन कर जिस तरीके से जांच में जुटी हुई है और जो एहम खुला से लगतार सामने आ रहे हैं इसे साफ यह हो जाता है कि जो लगतार बहारी फंडिंग इसमें की जा रही थी अब वो खत्म हो चुकी है जिसकी वज़ा से किसानों को अब उठना पाल रहा है तो वाकर य अब जो भारी फंडिंग जो लगतार अब तक आ रही थी करोड़ो और रुपर की जो फंडिंग हर दिन किसानों को दी जा रहे थी अब इस पे लुकावटे आने लग गई हैं क्योंकि अब साफस्वार पर जो कहीं तमाम एजेंसिया हैं वो पूरी तरीके से गहनता से जांच में जुटी हुई हैं जिसका कारण ये रहा कि अब जो किसानों का आंदोला ने जो लगातार अब तक ये बात कहते हैं दिखाई प क्योंकि अब जिस तरीके से लगतार जगायों कि संख्या में भारी कंई देखी जा रहे हैं अग्ला नंबर उनका होगा जिसके चलते लगतार वो अब सड़कों को खाली करकर अपने खेत का बहाना लेकर वापस अपने घर को लोट है जो कि वाकई बेहत शर्मनाख है लेकर इन सब के बीज आपको बताते चले कि किस तरीके से लगतार राकेश चुक है जो खुद को किसान नेता का अधक्ष कहते है किसानों का मसीहा कहते हैं वो भी किस तरीके से लगतार अपनी राजिती चमकाने के लिए यहाँ पर डटे हैं वो हैं वो भी किसी से नहीं चुपा है और इसके लाब आपको बताते चले कि किसान आंधुरन में अब चंबल के दकैतों की भी एंट्री साफ़तार पर हो चुक आप जो अगला पडाव है वो किसानों को बंधक बनाने का है देखे कैसे किसानों को भरकाया और दिल्ली पोलिस के जवानों को बंधक बनाने की यहाँ पर प्लैनिंग गुर्णाम सिंह चडूनी कर रहे हैं जो की वाकर बहत श्रमनाक है और यही नहीं आपको बताते चले क चडूनी यहीं पर नहीं रोके उन्होंने ये भी कहा कि बंदक पुलिस वालों को तब तक नहीं छोड़े जब तक इस्थानी प्रशासन वहां ना पहुँच जाए और जब घुटने के बल बैठ कर मिन्नते करे तब ही पुलिस वालों को छोड़े टूलकित का भंडा फोड हो तक रहे और यहीं वह वज़ा है कि लगतार जिस तरीके से राकेस्ट कैट चाहिए गुर्णाम चिंग चड़ूनी हो चाहिए अन्य नेताओं किसान नेता जो खुद को बोलते हैं उनको यह साब पता चल चुका है कि अब जिस तरीके से टूलकित का जो एहम खुलासा हुआ लोगतार जो पताहिए गुर्णाम को बागतार जो के साथ मिलकर भारत को तोड़ने का लगतार का लगतार का पतार काम कर रहे थे और इस possibility में ये बांगी इसकी ये रही कि अब भार से फंडिंग आना बंद हो चुका है जो कि वाकई बहुत बड़ा तमाचो है अर्विन किज्रवाल के मूँ में रहुल गांदी के मूँ में कि कुछ तरीके से लगतार वो अब भी दिश्वारभी का बचाव करते दिखाई पल रहे ह जहाँ पर एक और वहाँ देश की संपर्भुता की बात करते हैं लेकिन अब जब देश को तोड़ने वालों का नाम सब के सामने आ चुका है देश के खिलाब साजिश करने वालों का नाम सब के सामने आ चुका है तो अब वो अलग तरीके से लोकतंतर की हत्या बताकर उनका बचाओ लगतार करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि वाकई बहुत शर्मनाख है लेकिन इसी सब के बीच बड़ी बात यहां पर यह कि कि इस तरीके से लगतार आज 82 दिन से ज्यादा का समय हो चुका है किसान आंदोरन को लेकर लगबग धाई महीने का वक्त हो चुका है और धाई महीने बाद जो एहम खुलासे इसको लेकर सामने आएं यह वाकई बेच शर्मनाख है कि देश को अनजाता जिसे हम किसान कहते हैं उनकी आड़ में कुछ ऐसे गुंडे चुपे हुए हैं जो बाहर शर्मनाख लाए गया था कैसे ट्रैक्टर ट्रॉली में 20-25-25-25000 रुपई लीटर का तेल भरवाया जा रहा था क्या वाकई किसान इतना आधुनिक है क्या वाकई किसानों के पास इतनी धन संपत्ति है कि वह अपने खेट को छोड़ कर हर दिन ट्रैक्टर ट्रॉली में 20-25 25,000 रुपाई लीटर का तेल भरवा कर आ रहा है वहाँ पर लगतार जिस तरीके से स्टॉल्स लगी है जिस तरीके से मसाज की तस्वीरे जो सामने आये थी किया ये अन्यदाता देश को है ये वाकई बहुत शर्मसार करने वाले तस्वीरे थी किकि जिस तरीके से किसानों का यहाँ पर इस्तेमाल जो किया गया था वो साफ तोर पर सब के सामने आ चुका है और बांगी ये कि पूरी सड़की अब खाली हो चुकी जिस तरीके से हमने देखा था कि कैसे चका जाम किया गया था रेल लोकों आंदरन किया गया था लेकिन समर्तन लोगों का बिल्कुल भी नहीं मिला और एक बाफ़र से जो टूल कीट के एहम खुला से सामने आए हैं जिस तरीके दिश्वारवी से लगातार पुष्टाज भी क चुका है लेकिन अभी देखने वाली बात होगी कि ऐसे में जब भारी फंडिंग जो खालिस्तानी फंडिंग अब आनी बंद हो गई है और अब किसानों का धरना आगे बढ़ता है यहीं पर ठप होकर रह जाता यह वाकई देखने वाली बात होगी अफलाल इस पर आपकी क क्या कुछ वाय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा साथे साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें